नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे हिंदी का एक महत्वपूर्ण चिन्ह, जिसका नाम है निर्देशक चिन्ह। इसे इंग्लिश में डैश कहा जाता है। इसको इस प्रकार हम लिखते हैं, इस प्रकार इसको लिखा जाता है। क्या बोलते हैं चिन्ह को हम? डैश। और हिंदी में क्या बोलते हैं? निर्देशक चिन्ह। इस चिन्ह का प्रयोग उदाहरण से पहले तथा संवादों में नाम के बाद किया जाता है। दोस्तों, इस चिन्ह का प्रयोग जब हम कोई उदाहरण देते हैं तो उदाहरण से पहले किया जाता है। जब आप उदाहरण देते हो किसी भी वस्तु का या फिर व्यक्ति का तो उससे पहले चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। संवाद संवाद मतलब एकांकी और नाटक में नाम के बाद किया जाता है। जब वाक्यों में, जब वाक्यों के माध्यम से किसी प्रकार का निर्देश दिया जाता है तब इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण देखते हैं दोस्तों हम नाटकों के संवाद में, मैंने यहाँ पर लिखा था नाटकों के संवाद में नाम के बाद इसका प्रयोग होता है। तो देखिए, मनसा, मनसा कहती है, मनसा एक पात्र है जो कहती है, यानी कि उसके संवाद को हम इससे दर्शाएंगे। बेटी यदि तू जानती, मणिमाला यानी जो बेटी है वो बोलती क्या। अब ये दो देखिए, देखो नाम के बाद ये संवाद है, नाम के बाद ये चिन्ह लग रहा है, मतलब उनके संवाद को दर्शाया जा रहा है इस चिन्ह से। अगला है, काल के तीन प्रकार होते हैं, यानी कि काल के तीन प्रकार होते हैं, तो उदाहरण से पहले ही चिन्ह आ रहा है, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल। फिर है विश्राम का अर्थ है, यानी कि हम यहाँ पर अर्थ बता रहे हैं तो उदाहरण मतलब उसका अर्थ बताएंगे तो क्या बोलेंगे, मतलब ये वाला चिन्ह लगाएंगे आप डैश का। विश्राम का अर्थ है रुकना। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, तब भी कौन सा चिन्ह लगता है? डैश का चिन्ह लगता है, निर्देशक चिन्ह लगता है। रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए, तब भी इस चिन्ह का आप प्रयोग किया कीजिए। बच्चे क्या करते थे, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए या फिर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर निम्नानुसार हैं, तो विराम का चिन्ह लगा देते हैं। जबकि निम्नानुसार के बाद कौन सा चिन्ह आता है? ये वाला चिन्ह आता है। धन्यवाद दोस्तों।